Hello friends, welcome back to Garbh Guru. मैं dr priyanka yadav और आज हम बात करने वाले हैं pregnancy के दौरान जामुन खा सकते या नहीं। जामुन की सीज़न चल रही है और बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे थे Instagram पे कमेंट सेक्शन में कि जामुन pregnancy के दौरान खाने चाहिए या नहीं। जामुन की एक अफवाह ये रहती है कि यदि आप जामुन खाते हैं, काला कलर का फ्रूट, फ्रूट खाते हैं तो उससे बच्चे का रंग काला हो जाएगा, बच्चे के होठ का रंग काला हो जाएगा। तो क्या pregnancy के दौरान जामुन खा सकते हैं या फिर काले कलर की जो जो चीज़ रहती है वो खा सकते हैं या नहीं? तो यहाँ पर आज हम आपके डाउट सोल्व करने वाले हैं कि pregnancy के दौरान जामुन खा सकते हैं या नहीं, और यदि pregnancy के दौरान आप जामुन खा रहे हैं तो किस टाइम पे खाना चाहिए। गलत टाइम पे जामुन खाने से उसकी साइड इफेक्ट होगी, फ़ायदा नहीं मिलेगा। और यदि सही टाइम पे सही तरीके से जामुन खाएंगे तो बच्चे को और आपको बहुत सारे फायदे मिलने हैं। जी हाँ, जामुन के अंदर iron, antioxidant, vitamin, folic acid बहुत सारी मात्रा में है। तो ओवरऑल ये मदर के लिए और बेबी के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। जी हाँ, रही बात रंग की, वो आगे हम डिस्कस करेंगे। लेकिन यदि आप जामुन लेते हैं तो उसके अंदर जो आयरन होता है, यदि आपको हीमोग्लोबिन की कमी है, बॉडी में आयरन कम है, तो वहाँ पर आपकी हीमोग्लोबिन लेवल को बढ़ाने में, एनीमिया ठीक करने में आपकी हेल्प करेगा। इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट है जो आपके अंदर ओवरऑल बॉडी में से टॉक्सिन को बाहर निकलने में और ओवरऑल आपकी इम्यूनिटी बढ़ाने में भी आपकी हेल्प करेगा। जामुन के अंदर फोलिक एसिड रहता है जो बच्चे के न्यूरल ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा साबित होता है, और दूसरे सारे जो विटामिन्स मिनरल्स रहते हैं उससे ओवरऑल बच्चे का विकास अच्छे से होता है। तो जामुन के अंदर सारी चीज़ें अच्छी है, उसको खाने से आपको भी बेनिफिट मिलेगा, यानी कि आपकी जो स्किन होगी वो भी अच्छी होगी और आपके अंदर भी आयरन कम होगा, बच्चे के अंदर भी विटामिन्स और मिनरल्स की कमी नहीं होगी, वो इम्प्रूव होगा। तो जामुन ओवरऑल दोनों को फायदा करेगी। रही बात जामुन कब खाना चाहिए, यदि आप गलत टाइम पे जामुन खाएंगे तो आपको साइड इफेक्ट करेंगे। जैसे कि आपने सुबह में उठते ही तुरंत जामुन खा लिया खाली पेट, या फिर शाम के चार पाँच छः बजे के आसपास जो पेट खाली रहता है तब आपने जामुन खा लिया तो जामुन एसिडिटी क्रिएट करता है। यदि सुबह में जामुन खाएंगे तो पूरा दिन आपको एसिडिटी रहेगी, शायद यदि आपको हेडेक की दुविधा है तो हेडेक भी बढ़ सकता है। तो आपको खाली पेट जामुन नहीं खाना चाहिए, वो यदि आपके अंदर वाता दोष ज़्यादा है तो उसको वो और बढ़ाएगा। तो ओवरऑल आपको वो खाना कब चाहिए, दोपहर में खाना खाने के तुरंत बाद आप खा सकते हैं, या जब आपका पेट भरा हो, कुछ खाया है उसके बाद आप जामुन खा सकते हैं। और आगे हमने बताया कि वो आपके बच्चे के ब्रेन के लिए अच्छा है, आपके लिए अच्छा है, तो आप ज़्यादा मात्रा में भी मत खाइए। कितने खा सकते हैं, डेली के आठ या दस जामुन आप खा सकते हैं। किसी को बहुत अच्छा लगता है, किसने ये सुना कि उस फायदेमंद है तो ज़्यादा मात्रा में खा लेंगे।
तो भी वो वाता दोष बढ़ा देता है, आपको वोमिटिंग की दिक्कत बढ़ सकती है, आपको एसिडिटी की दिक्कत बढ़ सकती है। और दूसरा, वहाँ पर अच्छे से धो के खाइए। बाकी आप जामुन खा सकते हैं। और रही बात रंग की, कि क्या जामुन खाने से बच्चे का रंग काला होगा या उसके होठ काले आएंगे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। बच्चे का रंग कैसा आएगा वो क्रोमोसोम के ऊपर डिपेंड है, माँ और पापा कैसे है उसका रंग कैसा है उसके ऊपर डिपेंड है। हाँ, ऐसा रहता है कि जब विटामिन सी रिच फूड खाते हैं, विटामिन ए रिच फूड खाते हैं, आप अच्छे से सारे विटामिन्स की टेबलेट टाइम से लेते हैं, vitamin B twelve, vitamin D आपके अंदर अच्छा है, तो बच्चे की जो स्किन टोन है वो अच्छा रहेगा, हेल्दी उसकी स्किन रहेगी। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है कि ये खाने से बच्चे का रंग काला हो जाएगा, ये खाने से बच्चे का रंग गोरा हो जाएगा। ये टोटली डिपेंड रहता है आप लोगों के जेनेटिक्स पर, आपके क्रोमोसोम के ऊपर। तो जामुन खाने से आपके बच्चे का रंग काला नहीं होगा, उसके होठ काले नहीं आएंगे। तो आप pregnancy के दौरान जामुन खा सकते हैं, आठ दस जामुन खा सकते हैं और खाना खाने के बाद खाएंगे, उसके बहुत सारे बेनिफिट जो बताए वो मिलेंगे, साइड इफेक्ट बिल्कुल नहीं मिलेगी। वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। अभी तक Subscribe नहीं किया चैनल को तो कर लीजिए, आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो चलिए फिर जल्दी से मिलेंगे, तब तक के लिए stay healthy, stay happy, bye.